कि वर्तमान खराब हो रहा हिस्ट्री के नाम पे, इस कुर्सी को रखना मेरे भक्तों संभाल के। और ये जो सत्ता दाव पेच खेल रही है ना, तो इसका दाव पेच हम खुद इसका जो गुब्बारा फुगा हुआ है ना, उसमें हम अपने ऑटो से छेद कर देंगे, सारा हवा निकल जाएगा।
हम्म
लाए तो प्रधान में बीजेपी है, लाए हैं कि हम लाए हैं CONGRESS से सत्ता निकाल के, इस कुर्सी को रखना मेरे भक्तों संभाल के।
हम्म हम्म।
यही तो चल रहा है डबल इंजन की सरकार में, जनता पीस रही है दोनों बाजू के इंजन में।
अच्छा आ, हाँ।
क्योंकि वो ये है कि सत्ता के दाव पेच से रखना न वास्ता, बच्चों की फिक्र कर लो अब खस्ता है रास्ता। जो ये उन्माद फैला रहे हैं उस पर ना भटक करके हमें अपने बच्चों की भविष्य के बारे में सोचना है।
हम्म
तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि बच्चों की फिक्र कर लो अब खस्ता है रास्ता, भटका न दे कोई तुम्हें चाय के नाम पे।
हम्म
भगवान का नाम लेकर के वोट मांग रहे थे, जय श्री राम।
हम्म हम्म
तो फिर कर्नाटक में नहीं चला तो बजरंग बली को ले आए।
हम्म।
तो अब बजरंग बली नहीं, अब महाराष्ट्र में नहीं चलेंगे तो औरंगजेब को, मुगलों को ला रहे हैं।
नमस्कार, मैं शिखा, आप सभी का JANHit AWAZ में स्वागत है। एक बार फिर से मेरे साथ KALIM SHEKH मौजूद हैं। हम इनसे बातचीत करेंगे, तमाम मुद्दे हैं, लेकिन सबसे पहले आज इनके हिसाब से हम बात करना चाहेंगे कि आपके पास क्या कुछ शायरी है आज के लिए, कुछ लिख के आए हैं, कुछ कविता है, या कहाँ से आप शुरू करना चाहते हैं? उसके बाद तो हम आपसे सवालात करेंगे ही।
नहीं, शुरू तो आप करते हैं, हम क्या करेंगे? हम तो ये नौ साल में ख़त्म हो गए हैं, तो हमको शुरू कहाँ से, अब चौबीस में देखेंगे कि शुरू कहाँ से होना है।
दर्शकों हम्म हम्म कुछ तो कुछ तो लाए होंगे, दर्शकों को कुछ सुनाना चाहते हैं कलीम शेख।
हाँ, क्या लाए लाए तो प्रधान में बीजेपी है, लाए हैं कि हम लाए हैं CONGRESS से सत्ता निकाल के, इस कुर्सी को रखना मेरे भक्तों संभाल के।
हम्म हम्म
यही तो चल रहा है डबल इंजन की सरकार में, जनता पीस रही है दोनों बाजू के इंजन में।
हम्म ये आप क्यों बोल रहे हैं डबल इंजन की सरकार में पिस रही है?
हम्म क्योंकि हम देख रहे हैं चल रहा है।
उत्तराखंड में भी मामला चल रहा है, उसके बारे में।
अभी उत्तराखंड का मामला आपने बताया, बताइए इस तरह का होना चाहिए?
हम्म ये तो आप बताएंगे।
क्योंकि ये देश मुस्लिमों का नहीं है, ये देश क्या सिखों का नहीं है, ये देश क्या ईसाइयों का नहीं है।
हम्म हम्म
तो मेरे हिंदू भी हैं दोस्त, आप खुद हिंदू हो, शिखा हो और मैं कलीम हूँ, हम बैठ के संवाद कर कर रहे हैं आपस में, हमारे बीच में क्या है? तो इस तरह के जो प्रोपेगेंडा वो वाले लोग हैं या इस तरह के जो उन्मादी लोग हैं, सरकार क्या आंख बंद कर रही है?
हम्म हम्म हम्म
क्यों नहीं इनको जेल में डाल रही, क्यों नहीं इनके ऊपर कार्रवाई कर रही है? ये तो हम जनता चाहते हैं, यही तो हम जनता देख रहे हैं।
हम्म
नहीं तो ये चौबीस में इतना बुरा हाल होगा इनका कि ये सीटें अपने दूरबीन से देखेंगे कि कहाँ आ रही है, कहाँ नहीं आ रही है।
हम्म हम्म। आपने अभी महाराष्ट्र का भी देखा होगा, आप महाराष्ट्र के बारे में शायद जानते हैं नजर वहाँ।
तो मैं जानता हूँ, मैं अभी जा भी रहा हूँ और कैसा है महाराष्ट्र में वो तो हम सब जनता समझ रहे हैं, उसको कुछ ज़्यादा मैट ये हाँ तो वो मालूम है।
हाँ। औरंगजेब की औलाद कह रहे हैं। हम्म हम्म
देखिए एक बात बताऊँ, पहले तो ये भगवान का नाम लेकर के वोट मांग रहे थे, जय श्री राम।
हम्म हम्म
तो फिर कर्नाटक में नहीं चला तो बजरंग बली को ले आए।
हम्म
तो अब बजरंग बली नहीं, अब महाराष्ट्र में नहीं चलेंगे तो औरंगजेब को मुगलों को ला रहे हैं।
टीपू सुल्तान के भी बारे में बोला गया।
हाँ तो मैं यही कह रहा हूँ मैम कि क्योंकि मैं बार बार क्यों कह रहा हूँ कि वर्तमान खराब हो रहा हिस्ट्री के नाम पे, इस कुर्सी को रखना मेरे भक्तों संभाल के।
हाँ। हम्म।
तो हम जनता इस बार कुर्सी खींचने वाले हैं।
वाह, मैं यही तो सुनना चाह रही थी इनसे। मैंने सोचा था कि आज कुछ मतलब पॉलिटिकल मुद्दों से हट के बात करेंगे। कल जब मेरी कलीम जी से बात हुई तो हमने सोचा था कि कुछ ऐसे ही बात करेंगे, लेकिन मुझे लगा कि क्योंकि ये बहुत लोगों के आइडल हैं और इनका जो इनका क्या नज़रिया है इस मुद्दे पे वो लोग जानना चाहेंगे, क्योंकि मैं तो इनको किसी धर्म से नहीं जोड़ रही हूँ, लेकिन है तो ये कलीम शेख, लेकिन मैं चाहती हूँ कि इनको बहुत लोग पसंद करते, तो इनका जो उत्तराखंड में हो रहा है, महाराष्ट्र में हो रहा है, उस पर क्या नज़रिया था, इसीलिए मैं आपसे पूछना चाह रही थी आपको क्या लग रहा है।
तो मैंने बताया ना मैम कि वर्तमान खराब हो रहा हिस्ट्री के नाम पे, इस कुर्सी को रखना मेरे भक्तों संभाल के।
हम्म। हम्म।
और ये जो सत्ता दाव पेच खेल रही है ना, तो इसका दाव पेच हम खुद इसका जो गुब्बारा फुगा हुआ है ना, उसमें हम अपने ऑटो से छेद कर देंगे, सारा हवा निकल जाएगा।
हम्म। हम्म। अच्छा। आ, हाँ।
क्योंकि वो ये है कि सत्ता के दाव पेच से रखना न वास्ता, बच्चों की फिक्र कर लो अब खस्ता है रास्ता। जो ये उन्माद फैला रहे हैं उस पर ना भटक करके हमें अपने बच्चों की भविष्य के बारे में सोचना है।
हम्म हम्म।
तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि बच्चों की फिक्र कर लो अब खस्ता है रास्ता, भटका न दे कोई तुम्हें चाय के नाम पे, इस कुर्सी को रखना मेरे भक्तों संभाल के।
हम्म
तो अब चाय के नाम पर कोई भटका नहीं सकता, क्योंकि हमने देखा था चौदह में चाय बनाई थी, उन्नीस में गर्म कर ली, और चौबीस में फिर वही चाय गर्म करेंगे तो चाय जहर बन जाएगी।
आप क्या, हाँ। हाँ हाँ। इस बार क्या लग रहा है, अभी बीबीसी डॉक्यूमेंट्री को लेके भी चल रहा है, उस पे क्या बोलेंगे?
अरे <laughs> डंका पति का तो डंका बज गया, क्योंकि सुना हूँ कि AMERICA जाने वाले हैं और अभी ये खबर भी आई है कि वहाँ पर किसी जो है मानव अधिकार वाले हैं कुछ, तो वो लोग बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री दिखाने वाले हैं और वहाँ के सांसदों को भी बुलाया गया है उस निमंत्रण दे करके।
हाँ। हाँ। अच्छा अच्छा।
तो सोचिए कि अगर वो लोग दिखा देंगे तो डंका पति का डंका क्या हालत होगा।
अच्छा, डंका पति का डंका तो आपने बता दिया। मैं आपके लिए एक और बात बता दूं कि ये जो Twiter के पहले को फाउंडर थे मैं नाम उनका भूल रही हूँ, उन्होंने आज आ, मतलब आज निकल उन्होंने एक INTERVIEW में कहा है कि जब किसान का आंदोलन चल रहा था उस समय में यहाँ की सरकार की तरफ से Twiter के हेडक्वार्टर में बोला गया था कि जो जो पत्रकार किसान आंदोलन को दिखा रहे हैं या इसके तरफ से बोल रहे हैं उसका रीच डाउन कर दो या आईडी ब्लॉक कर दो। तो आज पहले जो वर्तमान के जो मालिक थे पिछले, उन्होंने आज खुलासा किया है कि नहीं आ, ऐसा यहाँ की सरकारें की थी कि जो भी किसान का आंदोलन दिखा रहे हैं उसको बैन कर दो। तो अब लगातार सवाल उठ रहा है MODI सरकार पे।
हमारे गांव में एक कहावत है, पानी में ना पोटी करोगे ना तो ज़्यादा दिन तक नहीं छुपता है।
हाँ। हाँ।
हाँ,
नहीं तो आप इस पे देखिए, फिर भी उनके तरफ से, बीजेपी की तरफ से लोग बोल रहे हैं कि अरे वो झूठ बोल रहा है।
एक बात बताइए मैडम जी, सिंपल सी बात है, सत्य जो होता है ना ये कभी परास्त नहीं होता, परेशान होता है।
हम्म। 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 सुप्रिया श्रीनेत भी यही बोल रही थी, CONGRESS की प्रवक्ता है।
हाँ, तो वो ये हकीकत है, हकीकत बात है। हमारे गांव में हमारे बुजुर्ग भी कहते थे ये बात। और देखिए कैसा है ना कि जो आप ये बात कह रही हैं, ये आपको खुद को पता है कि पेगासस सॉफ्टवेयर का मामला आया था ना, क्या था वो?
हाँ। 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 एक नहीं, लगातार तीन तीन मामले हो रहे हैं। एक तो अभी Twiter का हो गया, इससे हाँ, उससे पहले भी कई मामले हुए थे, जैसे कि हिंडनबर्ग का का रिपोर्ट आया था।
पेगासस का भी हो गया, हाँ, हिंडनबर्ग का,
तो सबको ये लोग झूठ क्यों बोले? इन्होंने उनको भी झूठ बोला और इसको भी कह रहे कि Twiter के जो पिछले जो को फाउंडर थे वो गलत बोल रहे हैं।
क्योंकि आप राहत इंदौरी साहब को जानती हैं?
जी, मैं उनकी बहुत बड़ी फैन।
वो कहते थे झूठों ने झूठों से बोला कि सच बोलो, और बाहर एक झूठों की बहुत बड़ी मंडी है, लेकिन दरवाजे पर लिखा है कि सच बोलो, जबकि उसमें झूठों की मंडी है।
हम्म। हम्म।
तो बस वही हाल है।
अच्छा, लगातार जो फिल्में थी द केरल स्टोरी, उससे पहले द कश्मीर फाइल्स, अभी अजमेर 92 करके एक और 72 या 92 करके ऐसे मूवी आ रही है।
हाँ, प्रोपेगेंडा।
ये सब किस लिए किया जा रहा है? ये सब ऐसे तो सरकार की तरफ से बोला जा रहा है कि ये लव जिहाद जो धर्मांतरण हो रहा है उसको पर्दाफाश करने के लिए किया जा रहा है, ये मूवी बनाई जा रही है। लेकिन आपके हिसाब से क्या है हकीकत?
हकीकत अभी हमारे यहाँ पर एक विधायक हैं जिनका नाम है जितेंद्र आव्हाड, हमारे मुंब्रा कलवा से विधायक हैं।
हम्म। हम्म। हाँ, हाँ।
तो उन्होंने भी एक मूक प्रदर्शन किया था और उन्होंने जवाब मांगा है कि कितने लोगों का धर्मांतर हुआ है वो तो आंकड़ा दो, मांगा है जवाब उन्होंने।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
अभी मैं जाऊंगा तो मिलूंगा उनसे।
नहीं, कुछ लोग कहते हैं कि ये हम्म।
देखिए एक बात बताऊं मैडम, पहली बात अगर जबरदस्ती धर्मांतर हुआ है तो ये गलत है, उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई करो।
हम्म, तो हाँ।
लेकिन ये प्रोपेगेंडा बना करके अगर आ रहे हो तो हम जनता बेवकूफ़ नहीं है।
नहीं, स्वेच्छा से अगर धर्मांतरण कर रहे हैं लोग तो ये तो बाबा साहब ने अ, मतलब संविधान में दिया है।
ये हमारे संविधान में है तो ये अलग बात हो गई, लेकिन अगर कोई ज़बरदस्ती करवा रहा है तो ये गलत है, उस पर कार्रवाई करो,
हाँ, तो हाँ, हाँ। हम्म। हम्म।
उसको प्रोपागेंडा मत बनाओ। हम बेवकूफ़ नहीं, मूर्ख नहीं है।
हम्म।
हाँ, हमारे शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार और महिलाओं के ऊपर जो सुरक्षा की गारंटी है उस पर बात करो।
आपको ऐसा लगता है जैसे कि राहुल गांधी ने अभी विदेश में जाके बयान दिया कि पहले दलितों की जैसी हालत थी अब मुसलमानों की वो हालत है देश में, तो आपको लगता है जैसे दलित के लिए फिर S C S T act आया, तो ऐसा लगता है कि अब मुसलमानों को भी किसी एक्ट की किसी सुरक्षा सुरक्षा की जरूरत है, कवच की, जिससे वो प्रोटेक्ट हो सके?
जरूरत है, है वो इसलिए है क्योंकि अब ये जो सत्ता में बैठे लोग हैं ना, ये प्रोपेगेंडा तो उन्हीं के खिलाफ बना रहे हैं, टारगेटिंग भी उन्हीं को कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जैसे उत्तराखंड में दुकान खाली करा रहे हैं, घर खाली करा रहे हैं।
हाँ। नहीं, मणिपुर में भी जो अल्पसंख्यक है जो, हाँ।
तो सुनिए, तो अल्पसंख्यक नॉट अबाउट मुस्लिम, क्रिश्चियन भी है और बौद्ध भी हैं, पारसी भी हैं, तो इन सब के ऊपर एक कानून आना चाहिए।
हाँ। क्रिश्चियन। हम्म। हम्म।
जो इन्हें प्रताड़ित करे उनके ऊपर बहुत सख्त सख्त सजा देना चाहिए।
हम्म।
मैं ये जानता हूँ।
मैं ये सवाल आपसे कई बार पूछ चुकी हूँ कि 2024 में क्या होगा?
2024 में खदेड़ा होगा।
हाँ।
हाँ,
नहीं, अगर जैसे कि आपको किसी भी किसी चीज़ से दिक्कत है, मान लीजिए
क्योंकि हमको दिक्कत हमारे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जातिवाद से है ही नहीं।
अभी एक खबर पे सुनिए, एक खबर पे ये बहत्तर हजार लोगों को अभी नौकरी का पत्र देंगे, अभी प्रधानमंत्री बांटेंगे नौकरी पत्र जो होता है वो अभी बांटेंगे, तो अब तो अच्छा कर रहे हैं ना प्रधानमंत्री।
ये जो बना रहे हैं ना प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री क्यों कौन होते हैं?
हम्म।
ये नौकरी हाथ से बांटेंगे प्रधानमंत्री।
नहीं, जो एग्जाम दिया है, जो पास हुआ है उसको देंगे।
हाँ वो कहिए ना आप, मैं तो
हाँ, तो अभी नौकरी दे रहे हैं, जैसे लोग बोलते हैं दो करोड़ नौकरी कहाँ है, तो बहत्तर हजार नौकरी तो दे तो रहे हैं,
ये आप एक बात बताइए, सही
और नहीं तो क्या।
अभी तक अठारह करोड़ होना चाहिए था, बहत्तर हजार जो दे रहे हैं, हम मूर्ख नहीं है, ये डरे हुए हैं।
हम्म।
प्रधानमंत्री खुद की हवा निकल चुकी है।
अच्छा, एक और
अब ये खुद लोग इनके पार्टी और इनके संगठन लोग वाले ये खुद सर्वे करा के देख चुके हैं इनकी क्या डरे हुए हैं।
एक बात मैं आपको बता देती हूँ, शायद आपको पता नहीं होगा, राम मंदिर के लिए अभी से प्रधानमंत्री को निमंत्रण मिल गया है।
हाँ
हालांकि वो 2024 में प्रधानमंत्री रहेंगे या नहीं रहेंगे इसका अभी तक कुछ पता नहीं है, लेकिन राम मंदिर के जो महंत हैं, पुजारी हैं, उन्होंने अभी न्योता दे दिया है पूजने का, और पूजा होगा फरवरी में 2024 में। तो इस पे क्या कहेंगे कि कहीं ना कहीं वो सोच रहे हैं कि 2024 में भी वही आएंगे?
तो यार नहीं नहीं, ऐसा नहीं। दो फरवरी दो हज़ार दो फरवरी दो हज़ार पंद्रह तक तो प्रधानमंत्री रहेंगे ना।
नहीं, एज ए प्रधान चौबीस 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 हाँ चौबीस तक तो रहेंगे।
दो हज़ार चौबीस तक, फरवरी तक तो प्रधानमंत्री हैं, निमंत्रण तो मिलना ही चाहिए, कोई दिक्कत हाँ अगर इसको धार्मिक मुद्दा बनाएँगे तब गलत है, और अगर एज ए प्रधानमंत्री बुला रहे हैं
हाँ। नहीं, जैसे कि जैसे राष्ट्रपति धार्मिक मुद्दा हम्म। नहीं, जैसे कि अभी सम, जैसे कि अभी बना संसद, नया संसद भवन बना, तो उस पे उठा कि अरे द्रौपदी मुर्मू को क्यों नहीं बुलाया गया।
तो आपको आपको, आप भी तो एक मीडिया के संस्थान से ही बिलोंग करती हैं और आप भी लोकतंत्र के चौथे स्तंभ हैं, तो आप बताइए कि आर्टिकल 79 क्या कहता है?
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
आर्टिकल 79 कहता है कि राष्ट्रपति ही जो है संविधान का अभिभावक होता है और राष्ट्रपति को ही अधिकार है जो राज्यसभा और लोकसभा के अधिवेशन बुलाने का, उसे भंग भी करने का लोकसभा के, इसका राष्ट्रपति को अधिकार है, है नहीं है?
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो फिर इस हिसाब से तो राष्ट्रपति को अनदेखा नहीं करना चाहिए।
किसान के आंदोलन में आप गए थे, किसान के आंदोलन में गए थे, कुरुक्षेत्र नहीं गए, हरियाणा नहीं गए हैं आप?
नहीं, नहीं गया, नहीं नहीं। हरियाणा में गया था मैं, नारनौल गया, महेंद्रगढ़ गया, वहाँ चाय पे चर्चा किया लोगों से, क्योंकि जाना तो मुझे अब पूरे देश के हर राज्य में है।
हाँ। अच्छा। हर राज्य में जाएँगे कलीम शेख, तो क्या संदेश देंगे राज्य में, हर राज्य में?
जी जी। संदेश यही देंगे कि हिंदू मुस्लिम झगड़े में हमको न डालो, हमें जिंदा रहने दो ए मीडिया वालों।
हम्म।
ये मीडिया वालों पे, क्योंकि मीडिया ही हमारी बर्बादी का जिम्मेदार है।
मीडिया वालों पे ही आप बोलते हैं।
लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कौन है? मीडिया और जनता, जनता और सत्ता के बीच संवाद साधने का माध्यम कौन है? कौन है?
हम्म, है तो मीडिया।
तो who is responsible for this incident ma'am?
तो एक पर्टिकुलर मीडिया, टीवी मीडिया को बोल रहे हैं, सोशल मीडिया को बोल रहे हैं, कौन से
No no no, I am I am also confuse on this case and public is also
आपको नहीं लग रहा है कि सोशल मीडिया सच्चा पत्रकारिता कर रहा है?
सोशल मीडिया में भी है, बहुत गंदगी है, बहुत ज़्यादा है।
बहुत ही गंदगी है।
टीवी खोलो तो कोई इधर की कोई कोई उधर बेवकूफ़ खड़ा रहता है, कि एक इधर बेवकूफ़ खड़ा रहता है, एक हिंदू रहता है, एक मुस्लिम रहता है, दोनों बेवकूफ़ आपस में लड़ते हैं, वो हमें दिखाते हैं सोशल मीडिया में भी।
हम्म।
तो हम तो मैं तो दर्शकों से ये कहता ही हूँ बार बार कि ऐसे चैनल जहाँ दिखे उसे रिपोर्ट मार करके बंद कराइए।
नहीं, कहते हैं कि धर्म खतरे में है, हिंदू धर्म खतरे में।
किसी का आपका धर्म खतरे में है, आप क्या हो और मैं मुस्लिम हूँ, हम दोनों का धर्म खतरे में नहीं है।
नहीं, मेरा तो नहीं, हिंदू।
क्योंकि खतरे में क्या है मालूम है, ये ढोंगियों का सत्ता है।
हम्म।
हाँ।
तो चलिए, हमने बातचीत की कलीम शेख से, बहुत अच्छा लगा। हम आगे भी बातचीत करते रहेंगे। फिलहाल तो आप इतना बताइए कि हमारी बातचीत कैसी लगी, अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।